खबर आती है कि एक मॉल के बाहर pawan singh और khesari lal yadav के आदमी या उनके समर्थक एक दूसरे से मारपीट कर रहे हैं। सूचना मिलते ही तत्काल वहां पर फोर्स पहुंचती है। जब पुलिस वहां पर जाती है तो देखती है कि दोनों के समर्थक भाग रहे हैं या वहां से भाग चुके हैं। और इसके बाद पूरी कहानी सामने आती है कि pawan singh के आदमी और khesari lal yadav के आदमियों ने एक दूसरे को धमकी देकर बुलाया, अपना अपना लोकेशन बताया और कहा कि तुम यहां पर आ जाओ, उसके बाद हम तुमको बता देंगे। और दोनों के तरफ से दोनों के आदमी वहां पर आते हैं और इसके बाद बीच सड़क पर मारपीट शुरू होती है। एक मॉल वहां पर होता है, मॉल के गार्ड ने पुलिस को सूचना दी तो तत्काल वहां पर पुलिस पहुंचती है और इसके बाद सारी कहानी निकलकर सामने आती है। आपको हम पूरी कहानी आगे बताएंगे कि कैसे pawan singh और khesari lal yadav के समर्थकों के बीच मारपीट हुई है। बाकी नमस्कार, मेरा नाम है मोहित कुमार सिंह और आप Janta Junction देख रहे हैं। यह वीडियो रोडवेज ऐप के द्वारा प्रायोजित है। रोडवेज बिहार का एक ऐसा स्टार्टअप है जो आपको वन वे टैक्सी राइड और कार पुलिंग की सुविधा बेहद ही कम पैसों में उपलब्ध कराती है। वन वे टैक्सी राइड का मतलब कि अगर आप रोज बेड की टैक्सी से कहीं जाते हैं तब आपसे सिर्फ एक तरफ का किराया लिया जाएगा जो कि बेहद सस्ता होगा। तो अगर रोडवेज के साथ यात्रा का आनंद लेना चाहते हैं तो अभी प्ले स्टोर पर जाइए, वहां पर रोडवेज नाम का ऐप होगा, उसे डाउनलोड कीजिए और यात्रा का आनंद लीजिए। अब वापस आते हैं हम अपने खबर पर। सबसे पहले समझिए कि होता क्या है pawan singh और khesari lal yadav। अब पवन और खेसारी के समर्थकों के द्वारा कहा जाता है कि Instagram पर एक पोस्ट किया जाता है, उस पोस्ट को लेकर विवाद होता है। विवाद के बाद दोनों कहते हैं कि एक दूसरे को देख लेंगे। इसके बाद दोनों एक दूसरे का लोकेशन बताते हैं, एक जगह तय करते हैं और जगह तय होता है वाराणसी का एक बेहद चर्चित मॉल है, हम नाम नहीं ले रहे हैं उस मॉल का, उसी मॉल की जगह को तय किया जाता है। तब तक pawan singh और khesari lal yadav दोनों के समर्थक अपनी अपनी गाड़ियों से वहां पर पहुंचते हैं। वहां पर पहुंचते ही सड़क पर मारपीट शुरू हो जाती है। कहा जाता है कि पहले गाली गलौज होती है, एक दूसरे से धक्का मुक्की होती है। जब मामला बढ़ता है तब माल का जो, जो मॉल का गार्ड जो है, वो मॉल का गार्ड जो है वो पुलिस को सूचना देता है। पुलिस तत्काल वहां पर फोर्स के साथ पहुंचती है। जब तक वहां पर फोर्स पहुंची तब तक वहां से पवन और खेसारी दोनों के समर्थक भाग गए, गायब हो गए। इसके बाद पुलिस ने वहां पर तमाम चीजों की जानकारी ली कि आखिरकार वहां पर हुआ क्या था और उसके बाद कहानी निकलकर सामने आई कि Instagram पर एक फोटो पोस्ट किया गया, उसी फोटो को लेकर दोनों ने एक दूसरे को धमकी दी और इसके बाद दोनों लड़ने के लिए वहां पर मॉल के सामने वाली सड़क पर आकर मारपीट करने लगे।
अब दोनों के समर्थकों को दिखाना था कि किसके पास ज्यादा शक्ति है, कौन जीत सकता है, लिहाजा बीच सड़क को तय किया गया और बीच सड़क मारपीट शुरू कर दी गई। फिलहाल वहां पर वाराणसी कैंट थाने की कहा जा रहा है कि पुलिस वहां पर फोर्स के साथ पहुंची थी, लेकिन तब तक दोनों के समर्थक गायब हो गए। और इसके पहले भी उसी बनारस में पवन और खेसारी के समर्थकों के बीच मारपीट हुई थी और वहां पर भी पुलिस गई थी। मतलब कि pawan singh और khesari lal yadav के समर्थक हैं, फैंस कहिए, उनके अपने आदमियों को कहिए, जो लोग Facebook पर, सोशल मीडिया पर तमाम प्रकार के पोस्ट करते हैं और उसी पोस्ट को लेकर एक दूसरे को चैलेंज करते हुए अब बीच सड़क पर आकर मारापीटी कर रहे हैं। फिलहाल पूरा का पूरा जो मामला है वो सुर्खियों में है, लिहाजा मामला सुर्खियों में रहना भी चाहिए और पुलिस को कड़ी कार्रवाई भी करनी चाहिए, क्योंकि बीच सड़क पर मारपीट हुआ तो इससे आम जनता को भी, आप कहिए कि आम जनता भी इससे प्रभावित हुई होगी। दूसरी चीज कि अगर ऐसे ही मारपीट हो तो आखिरकार कानून का मतलब क्या। बाकी अब आपकी प्रतिक्रिया क्या है कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा। आगे जो भी और जानकारी, जो भी और नया अपडेट निकलकर सामने आएगा हम आप तक पहुंचाएंगे। आप तमाम खबरों के लिए जनता के साथ बने रहिएगा। वीडियो यहीं पर समाप्त करते हैं। कैमरे के पीछे विशाल खड़े हैं और मैं मोहित कुमार सिंह। बहुत बहुत धन्यवाद।